Welcome दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि मेरे पास में बहुत से सवाल आते हैं, बहुत से कमेंट आते हैं, बहुत से फ़ोन आते हैं। बहुत से लोगों का यही पूछना होता है कि सर हमारे ऊपर 498A की FIR हो चुकी है, तो क्या हमें Anticipatory Bail लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, हमारे बहुत टेंशन हो रही है, हम करें तो क्या करें। तो यहाँ पे उनकी इसी टेंशन को मैं दूर करने वाला हूँ। बिल्कुल रियल फैक्ट इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ कि क्या करना है उनको, क्या नहीं करना है। तो पूरा वीडियो बिल्कुल अंत तक देखना है, तभी पूरी जानकारी आपके समझ में आएगी। उससे पहले बता दूं, इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। और मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं, अपॉइंटमेंट लेकर मेरे से बात कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में एक जजमेंट पारित की। वो जजमेंट है Arnesh Kumar versus state of Bihar का जजमेंट है। तो इस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने यह बात क्लियर की है कि जो 7 साल तक के मामले हैं या फिर 498 हैं जो 7 साल तक के हैं, उनके अंदर क्या होगी कि पुलिस अरेस्टिंग नहीं करेगी। उन मामलों में जिनके खिलाफ ये मामला दर्ज हुआ है उनको पुलिस गिरफ्तार नहीं करेगी, अरेस्ट नहीं करेगी, केवल उनको 41A का नोटिस दिया जाएगा, उनका इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा। तो यहाँ पे ये बात स्पष्ट हो गई होगी कि 498A का जो मामला है वो 7 साल तक का बनता है। तो यहाँ पे इसमें भी क्या होगा कि अरेस्टिंग नहीं होगी, केवल 41A का CRPC का नोटिस जाएगा यहाँ पे हस्बैंड के पास में। और उस हस्बैंड को क्या करना पड़ेगा कि जो 41A में जो बातें कही गई हैं, जो 41A में जो बोला जाएगा उसको कि इस स्थान के ऊपर इन्वेस्टिगेशन के लिए हाजिर हो, इस तारीख को हाजिर हो, तो उसी तारीख को उसको वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन के लिए जाना पड़ेगा। ये रूल उसको फॉलो करना पड़ेगा। अगर वो 41A notice की पालना नहीं करता है तो उस सिचुएशन में उसको पुलिस गिरफ्तार कर सकती है, अदरवाइज उसको पुलिस गिरफ्तार नहीं करेगी। अगर वो प्रॉपर जो कानूनी प्रक्रिया उसकी अगर वो पालना करता है तो उसको पुलिस गिरफ्तार नहीं करेगी। ये यहाँ पे इस जजमेंट के अंदर बातें कही गई है। तो ये बात स्पष्ट हो गई होगी। 498A में Anticipatory Bail लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस जजमेंट के अकॉर्डिंग क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पे उसकी अरेस्टिंग नहीं होगी, पति की अरेस्टिंग नहीं होगी, उसको पति को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा पुलिस के द्वारा। ये बात क्लियर हो गई होगी। अगर 498A के साथ में अदर कोई सेक्शन है जिसमें यहाँ पे 7 साल से ज़्यादा की सज़ा है या फिर गंभीर आरोप उसके ऊपर लगे हुए हैं 498A के साथ में, तो उस सिचुएशन में उसको Anticipatory Bail लेनी पड़ेगी। अदरवाइज 498A ही है तो यहाँ पे उसको Anticipatory Bail लेने की आवश्यकता नहीं है। तो फिर क्या होगा कि यहाँ पे प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन वगैरह हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि इन्वेस्टिगेशन में भी पूरा सहयोग करना पड़ेगा पति को। अगर वो इन्वेस्टिगेशन में पुलिस का सहयोग नहीं करता है, जो बातें उसे पूछी जाती है वो नहीं बताता है, यहाँ पे जो बातें हैं वो छुपाता है, तो यहाँ पे उसको पुलिस गिरफ्तार कर सकती है इस कंडीशन में। तो ये बात भी यहाँ पे स्पष्ट हो गई होगी।
तो यहाँ पे वैसे गिरफ्तार नहीं करने वाली है, पर अगर वो कुछ बातें छिपाए या फिर वो मुकरे अपनी बातों से तो उसको गिरफ्तार कर सकती है या फिर कानूनी प्रक्रिया उसके ऊपर लागू हो सकती है। तो ये बात यहाँ पे स्पष्ट हो गई होगी। तो फिर पति को क्या करना है कि जब इन्वेस्टिगेशन की पूरी प्रक्रिया हो जाए, चार्जशीट कोर्ट के अंदर पेश हो जाए और फिर ट्रायल चलने लगे, तो यहाँ पे उस ट्रायल कोर्ट से ही पति रेगुलर बेल ले सकता है। यहाँ पे उसको Anticipatory Bail लेने की आवश्यकता नहीं है, जिस कोर्ट में उसका ट्रायल चले उसी से वो रेगुलर बेल ले सकता है। ये बात इस जजमेंट में भी कही गई है। तो पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी। तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए और लोगों को भी इस जानकारी का पता चल सके। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।